Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं baby की केयर टिप्स। तो कुछ टिप्स जिससे आप अपने baby का ध्यान अच्छे से रख सकते हैं। इससे पहले कि हम अपना वीडियो स्टार्ट करें, आप प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स, जब आपके घर में एक नन्हा सा मेहमान आता है तो उसके साथ ढेर सारी खुशियाँ आती है, लेकिन उसके साथ ढेर सारी जिम्मेदारियाँ भी आती है, जिसे हम सबको मिलकर पूरा करना होता है, अपने बच्चे का ध्यान रखना होता है। और ख़ासकर मम्मी की ये बहुत ही ज़्यादा कंसर्न होती है कि उसके baby को किसी भी तरह की कोई परेशानी ना हो और वो अपने baby की केयर अच्छे से कर सके। तो फ्रेंड्स, इसके लिए मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कुछ टिप्स। तो उसके लिए सबसे पहली टिप्स है कि मम्मा अपना ख्याल अच्छे से रखे, वो अच्छे से नीट एंड क्लीन रहे और अपने बच्चे को भी अच्छे से क्लीन रखे ताकि किसी भी जर्म्स बैक्टीरिया से वो इन्फेक्ट ना हो और दोनों ही स्वस्थ बनी रहे। दूसरी टिप्स है कि जब आप अपने बच्चे को गोद में ले तो उससे अच्छे से बहुत ही सावधानी पूर्वक लेना होता है। उसके गर्दन और रीढ़ की हड्डी को अच्छे से सपोर्ट देकर उठाए, वरना उस पर दबाव बन सकता है और बच्चे को परेशानी हो सकती है। अगर आपका बच्चा रो रहा है तो आप उस पर ध्यान दें कि वो क्यों क्यों रो रहा है। अगर उसे भूख लगी है तो उसे उससे खाना दे, और अगर उसे नींद आ रही है तो उसे सुला दे। और अगर इससे ज़्यादा अगर फिर भी वो ना माने, अगर फिर भी वो रो रहा है और आपको समझ नहीं आ रही है कि क्या परेशानी है, तो आप तुरंत उसे डॉक्टर के पास लेकर जाएं। फोर्थ टिप्स है कि आप अपने बच्चे को रोज़ सुबह में सूर्य की धूप लगाएं, क्योंकि उससे आप उस आपको भी और आपके बच्चे को भी विटामिन डी मिलते रहेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि सूर्य की किरणों से हमें विट, विटामिन डी मिलता है, जो आपके लिए और आपके बच्चे दोनों के लिए बहुत लाभदायक होगा। काफ़ी बार ऐसा होता है कि जब बच्चा रोता है तो हम उसे चुप कराने के लिए उसे गोद में लेते हैं और उछालते हैं ताकि वो चुप हो जाए, लेकिन ऐसा करने से हमें बचना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से उसके सिर में चोट लगने का खतरा हो सकता है। हमारी पांचवी टिप्स है कि आप अपने बच्चे को ऑयल ज़रूर लगाएं, उसे मसाज दें। एटलीस्ट दिन में दो बार तो उसे मसाज देना बहुत ही नेसेसरी होता है, क्योंकि मसाज से उसके मसल्स जो है वो मज़बूत होते हैं और उसकी स्किन जो है वो सॉफ्ट बनी रहती है। हमारी अगली टिप्स है कि आप अपने बच्चे को स्किन टच दें। स्किन टच देने से आपका बच्चा बहुत ही कंफर्ट लेवल में रहता है, कंफर्ट रहता है वो, और उससे उसकी ग्रोथ भी बहुत अच्छी होती है और उसे आप गर्मी का भी एहसास होता है, जिससे उसकी हृदय की गति नियमित होती है। आपको अपने शिशु से बात करनी चाहिए, अपने बच्चे से हमेशा बात करनी चाहिए ताकि उसके माइंड का डेवलपमेंट अच्छा हो और उसे अच्छा लगे। नेक्स्ट है कि आप अपने बच्चे के डायपर को टाइम टू टाइम चेंज करते रहें। जो बच्चे स्वस्थ होते हैं वो बहुत ही कम कम टाइम में यूरिन पास करते हैं, जिससे उनका डायपर बहुत ही जल्दी भर जाता है। तो आप उसे चेंज करती रहें, वरना कई बार ऐसा होता है कि काफ़ी देर तक अगर वो डायपर को डाले हुए हैं बच्चे तो उसके स्किन स्किन रैशेस हो जाते हैं, जो बच्चों को बहुत ही दर्द देते हैं। और कई बार तो ऐसा भी देखा गया है कि डायपर के इन्फेक्शन से काफ़ी टाइम तक डायपर डाले रहने से बच्चों को, बच्चे इतने ज़्यादा, इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है कि उन्हें डॉक्टर के पास लेकर जाना होता है और डॉक्टर कई बार उन्हें एडमिट भी कर लेते हैं। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। नेक्स्ट है कि आप अपने बच्चे के नेल्स भी टाइम टू टाइम कट करती रहे, क्योंकि बच्चे के नेल्स जो है वो जब बड़े हो जाते हैं तो वो अपने स्किन को वो छील सकते हैं, उससे उनको चोट लग सकती है, क्योंकि बच्चे अक्सर अपने हाथ को अपने फेस पे कर, करते हैं, फेस पर डाल, डालते रहते हैं, जिससे उनकी स्किन में चोट लग सकती है। तो आप इस बात का भी ध्यान रखें। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you friends.